Next9news bhojpuriya के सब्सक्राइब करी और लेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई।
नमस्कार, मैं प्रियंका एक बार आपके सब लोगों के सामने फिर से लेकर के हाजिर हूँ भोजपुरी बायोग्राफी में। जी हाँ, हम अपने इस प्रोग्राम में आप सभी को एक ऐसे सुपरस्टार, भोजपुरी के एक ऐसे सुपरस्टार के बारे में बताते हैं, उनके जीवन से जुड़ी हुई बातों के बारे में बताते हैं जो कि भोजपुरी इंडस्ट्री में अपना नाम बना चुकी हैं, अपनी एक अलग पहचान बना चुकी हैं। और हर बार की तरह मैं इस बार जिस सुपरस्टार के बारे में बात करने आई हूँ वो है भोजपुरी इंडस्ट्री की लैला, यानी कि काजल राघवानी। जी हाँ, kajal raghwani bhojpuri industry की एक जानी मानी एक्ट्रेस है। हालांकि इन्होंने अपने करियर की शुरुआत बहुत ज़्यादा दिन पहले नहीं किया है, बहुत पुरानी एक्ट्रेस नहीं है, लेकिन काफ़ी कम समय में काजल ने अपना अपनी एक अलग पहचान बना ली है bhojpuri industry में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे kajal raghwani के पास्ट के बारे में, यानी कि उनके बचपन के बारे में। kajal raghwani का जन्म 20 जुलाई 1990 को हुआ था। वैसे तो काजल गुजरात में रहती है और उनके बारे में कहा यह जाता है कि kajal raghwani गुजरात की रहने वाली है, लेकिन हम आपको बता दें कि kajal raghwani बिहार के बेगूसराय की रहने वाली है और उनका गांव है तेघारा। जी हाँ, तेघारा बेगूसराय बिहार में पड़ता है और वहाँ की रहने वाली है kajal raghwani. और kajal raghwani का बिहार में घर के साथ साथ उन्होंने अपनी पढ़ाई भी बिहार में की है। जी हाँ, kajal raghwani की पढ़ाई पटना यूनिवर्सिटी से हुई है, जो कि पटना की जो कि बिहार की बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है। वहाँ से kajal raghwani ने अपनी पढ़ाई की। लेकिन ये kajal raghwani का तो ये नॉर्मल उन्होंने पढ़ाई जो की थी वो आ, बिहार में ही की रह के कि वहाँ रही भी, लेकिन इसके बाद kajal raghwani का जीवन ने एक जीवन ने उनके उनके जीवन ने एक करवट ली और वो काफ़ी ज़्यादा मतलब बदल गई। जी हाँ, उन्होंने 11 साल की उम्र में, माफ़ी चाहेंगे 16 साल की उम्र में उन्होंने फिल्म में काम करना स्टार्ट किया था। जी हाँ, छोटी सी उम्र में उन्होंने फिल्म में मतलब उनके अंदर इतनी कह सकते हैं इतना उनके अंदर उनकी कलाकारी उनके उनके अंदर भरी हुई है, इतना उनके अंदर हुनर भरा हुआ है कि 16 साल की उम्र में उन्हें फिल्म में काम करने का मौका मिल गया था। उनके उन्होंने 16 साल की उम्र में जो सबसे पहले फिल्म की थी वो एक मराठी फिल्म थी। जी हाँ, मराठी फिल्म में काम करने के बाद उन्होंने गुजराती फिल्म में काम करने का ऑफर मिला और उन्होंने ऐसा गुजराती फिल्म में ऐसा काम किया, ऐसी उनमें उन्होंने अपना वहाँ पे छाप छोड़ा कि गुजराती फिल्म में उनको बैक टू बैक फिर 25 फिल्में उन्हें मिली। जी हाँ, 25 फिल्मों में kajal raghwani ने साइन किया और गुजराती में उन्होंने 25 फिल्में की। ये तो गुजरात में मराठी और गुजरात के की फिल्मों की बात थी। उसके बाद kajal raghwani ने bhojpuri industry में अपना कदम बढ़ाया।
जी हाँ, काजल राघवानी ने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि उन्हें भोजपुरी के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं थी और अभी भी उन्हें भोजपुरी की जो लैंग्वेज होती है, भोजपुरी की जो भाषा होती है, उन्हें बेसिकली नहीं आती। लेकिन उनकी एक फ्रेंड थी मुंबई में जिन्होंने उन्हें ये सजेशन दिया कि उन्हें bhojpuri industry में खुद को आजमाना चाहिए, खुद को एक बार वहाँ पे उनकी कलाकारी जो है वहाँ पे bhojpuri industry में यूज़ करना चाहिए। और उन्होंने उसकी अपनी फ्रेंड की बात मानी, अपनी सहेली की बात मानी और bhojpuri industry में उन्होंने काम फिल्म करने के लिए हामी भरी। और सबसे पहले काजल राघवानी की जो भोजपुरी फिल्म थी वो थी रिहाई। जी हाँ, काजल राघवानी की फिल्म रिहाई से उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की। हालांकि ये फिल्म उतना नाम नहीं कमा पाया, कह सकते हैं काजल राघवानी का उस समय उतना पहचान नहीं बन पाया उस फिल्म के ज़रिए, लेकिन काजल ने वहाँ पे हार नहीं माना। उनको पता था कि एक ना एक दिन उनकी मेहनत रंग लाएगी और वो ज़रूर ना कुछ ना कुछ बहुत ही अच्छा करके दिखाएंगी और ऐसा हुआ भी। काजल राघवानी ने वहाँ पे हार नहीं माना और back to back back to back फिल्में करती गई। उसके बाद काजल राघवानी को फिल्म मिली खेसारी लाल यादव के साथ। जी हाँ, आप सभी को ये बात बहुत अच्छे से पता है कि खेसारी लाल यादव के साथ काजल राघवानी को जोड़ी काजल राघवानी की जोड़ी को बहुत ही दमदार माना जाता है और काजल राघवानी के साथ खेसारी लाल की जोड़ी जो है दर्शकों को भी बेहद ज़्यादा पसंद है। ये तो फिल्म फिल्म में तो काजल राघवानी और खेसारी लाल की जोड़ी तो जमती ही है, रियल लाइफ में भी आ, काजल और खेसारी दोनों ही बहुत अच्छे दोस्त हैं। आपको आपने देखा होगा, आपके पास हमेशा ये खबर आती रहती होगी कि खेसारी लाल जब भी कहीं स्टेज शो पे जाते हैं या जब भी कहीं उनका कोई प्रोग्राम होता है तो उनके साथ काजल राघवानी मौजूद होती हैं। बहुत सी इन्होंने हिट फिल्में की हैं। अभी उनकी जो सबसे सुपर डुपर हिट फिल्म रही थी वो थी मेहंदी लगा के रखना। जी हाँ, 2017 में मेहंदी लगा के रखना टू, जो मेहंदी लगा के रखना फिल्म थी वो एक उन्होंने bhojpuri industry में एक ऐसा रिकॉर्ड बनाया है जो कि अभी तक उस फिल्म की जगह किसी कोई और फिल्म नहीं ले पाया है। जी हाँ, खेसारी लाल ने अपनी इस फिल्म को लेकर के भी कहा था, साथ में काजल राघवानी ने भी कहा था कि मेहंदी लगा के रखना एक ऐसी फिल्म है जिन जो लोगों ये कहते हैं, जो, जो लोग ये कहते हैं कि bhojpuri industry में अश्लीलता होती है, उसके फिल्मों में अश्लीलता होती है, उस गानों में अश्लीलता होती है, उस चीज़ को आ, मतलब बिल्कुल बदल के रख दिया। कह सकते हैं कि खे, जो खेसारी लाल की फिल्म थी मेहंदी लगा के रखना, वो पूरी पारिवारिक फिल्म थी और उस आ, कह सकते हैं उस फिल्म का जलवा, उस फिल्म का नाम आज भी लोगों के जहन में बसा हुआ है। इसके बाद 2017 में तो बहुत सी ऐसी काजल और खेसारी की फिल्में मैं सेहरा बांध के आऊँगा रही, मुकद्दर रिलीज़ हुई, मुकद्दर का एक गाना पाँच करोड़ व्यूज़ पार कर चुका है। जी हाँ, काजल राघवानी के साथ और खेसारी लाल के साथ ये फिल्म थी जो कि पाँच लाख का पाँच करोड़ का आंकड़ा पार कर चुका है, जिस गा, गाने के बोल हैं सज के सवर के। जी हाँ, सज के सवर में काजल और खेसारी का रोमांटिक अंदाज है और ये ये गाना दर्शकों के बीच काफ़ी लोकप्रिय हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा दर्शकों को पसंद आ रहा है।
ये तो काजल और खेसारी की जोड़ी की बात हुई फिल्मों की। अब रियल लाइफ में आपको हम बता दें कि वैसे तो खेसारी लाल यादव मैरिड है, उनका एक एक बेटी भी है, एक बेटा भी है। बेटी का नाम कृति है, बेटा का नाम ऋषभ है और पूरा भरा परिवार है। लेकिन फिल्मी हम सफ़र की अगर बात करते हैं तो काजल राघवानी उनकी जगह एक बहुत खेसारी लाल के जीवन में एक बहुत ही अहम जगह रखती हैं। खेसारी लाल का कहना है कि हीरोइनें सब अच्छी होती हैं, सब कलाकार अच्छे होते हैं, लेकिन कह सकते हैं ना कि दोस्त सब अच्छे होते हैं, लेकिन अच्छा दोस्त एक ही होता है और वो खेसारी लाल के लिए काजल राघवानी है। जी हाँ, काजल राघवानी के साथ खेसारी की दो जोड़ी दर्शकों को क्या, खेसारी खुद खेसारी लाल को भी पसंद आती है। और काजल ने काजल को भी ये कहना है कि खेसारी लाल एक बहुत ही अच्छे एक्टर तो हैं ही, एक बहुत ही अच्छे इंसान भी है। हाल ही में उनका दोहा कतर में स्टेज शो हुआ था दिसंबर के महीने में। दोहा कतर में स्टेज शो के दौरान आप सभी को पता ही होगा, जिसमें काजल ने इस बात को कहा था कि खेसारी से बढ़िया कोई कलाकार है ही नहीं उनकी नज़र में। ऐसे तो सारे कला कला कलाकार सही होते हैं, लेकिन खेसारी उनके लिए बहुत ही अहम हीरो रखते हैं, बहुत ही अच्छे बहुत ही अच्छे दोस्त कह सकते रखते हैं, अहम रोल में रहते हैं। और काजल भी ये चीज़ को बहुत अच्छे से मानती है और दोनों ही बहुत अच्छे दोस्त हैं। और इसके बाद काजल खेसारी का फिल्मी लाइफ में बात करें काजल की, तो एक तो खेसारी लाल उनके दोस्त हैं ही, इसके साथ साथ काजल राघवानी एक और ऐसा व्यक्ति है जिसके बहुत नज़दीक है और वो है काजल राघवानी की मम्मी। जी हाँ, काजल राघवानी की माँ उनके जीवन में बहुत ही अहम भूमिका निभाती हैं। काजल का कहना है कि शायद उनकी मम्मी नहीं होती, उनका साथ नहीं देती तो काजल आज इस मुकाम पे नहीं होती। और हालांकि काजल राघवानी bhojpuri industry में बहुत ही बड़ा नाम है, बहुत ही बड़ी एक्ट्रेस हो गई है, लेकिन जब जब भी आप कभी काजल को उनकी मम्मी के साथ देखिएगा तो आज भी वो एक छोटी सी बच्ची लगती हैं, अपनी मम्मी के साथ वो जिद करती हैं। हमारे पास भी ऐसे बहुत सी ऐसी वीडियो हुई है जिसमें काजल ने इस बात को क्लियर भी किया है कि काजल राघवानी आज भी जब भी कहीं भी किसी भी फिल्म के शूट पे जाती हैं, चाहे वो आउट ऑफ इंडिया जाती हो या अपने शहर से बाहर जा कहीं भी हो, वो अपनी मम्मी को ज़रूर लेकर जाती हैं। जी हाँ, काजल राघवानी की मम्मी और खेसारी लाल यादव ये दो ऐसे व्यक्ति हैं जिसके साथ काजल राघवानी bhojpuri industry में अपना कदम रखी भी और आगे का सफ़र भी तय कर रही है। अब बात करते हैं साल 2018 की। साल 2018 काजल राघवानी के लिए बहुत ही मज़ेदार रहा। आ, कह सकते हैं मज़ेदार रहा, लेकिन कहीं ना कहीं जिस समय जब ये बातें हुई थी तो काजल को काफ़ी ज़्यादा डर भी लगा था। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ थर्टी फर्स्ट दिसंबर की, जब काजल और खेसारी का बिहार समस्तीपुर में आ, स्टेज शो था जो कि रद्द हो चुका रद्द हो गया था किसी दिक्कतवश। तो जिसमें काजल ने इस बात को बाद में खुलासा किया कि हमने बहुत कोशिश की थी, क्योंकि काजल एक ऐसी एक्ट्रेस है कभी भी अपने दर्शकों का दिल नहीं तोड़ सकती, कभी भी वो अपने दर्शकों का कहना नहीं ठुकरा सकती। और काजल ने बहुत कोशिश की की थी कि वो समस्तीपुर आके अपने दर्शकों का दिल बहला सके, अपना स्टेज शो करे, बट वो ऐसा हुआ नहीं, उनको वो नहीं आ पाई। लेकिन फिर भी काजल ने उस बात को किया और लाइव आके काजल ने और खेसारी ने दोनों ने माफ़ी भी मांगी थी। बाद में काजल ने एक, इस शो को लेकर के एक बात कही थी कि आ, साल दो हज़ार अट्ठारह सात सत्रह और स्टार्टिंग का साल 2018 उनका सफ़र में गुजरा है, तो वो उम्मीद लगाती हैं कि मैं 2018 भी वो काफ़ी सफ़र करेंगी, इसके साथ ही साथ खूब सारा धमाल भी करेंगी साल 2018 में। जी हाँ, उनकी फिल्म आ रही है श्रीमान सैया जी। श्रीमान सैया जी में काजल ने खेसारी का साथ छोड़ दिया है। जी हाँ, इस बार उनके साथ bhojpuri industry में एक नए हीरो नहीं कह सकते, उन्होंने दो फिल्में की है आनंद ओझा ने, लेकिन इसके साथ इस बार काजल राघवानी उनके साथ काम कर रही हैं। इस फिल्म का मुहूर्त भी हो चुका है और पोस्टर भी जारी हो चुका है। अब ये फिल्म की शूटिंग जैसे ही शुरू होगी काजल के तरफ से हम अपनी तरफ से कोशिश करेंगे हम आपको रिपोर्ट बता सकें, इसकी खबर आप तक पहुंचा सकें। आगे काजल कौन कौन सी फिल्मों में काम करती हैं ये तो आपको हम धीरे धीरे पता करेंगे, लेकिन काजल राघवानी के बारे में कह सकते हैं जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम थी। तो ये थी काजल राघवानी की जुड़ी हुई जीवन से सच्चाई। बहुत ही सिंपल लड़की, बहुत ही नॉर्मल लड़की, लेकिन कहते हैं ना वो काम से लोगों को जवाब देती हैं और ये बात सच भी है। काजल राघवानी अपने काम से दर्शकों को दर्शकों के बीच अपनी एक पहचान बना चुकी है, चाहे वो अपनी रियल चाहे वो अपनी रियल लाइफ में कितनी भी सिंपल क्यों ना रहती हो, और एक अच्छे कलाकार की यही पहचान होती है। इस प्रोग्राम में फ़िलहाल के लिए इतना ही। मैं कल मैं नेक्स्ट टाइम आपके सामने फिर से हाजिर होंगी कुछ नए खबर के साथ, कुछ नए भोजपुरी सुपरस्टार के जीवन से जुड़ी हुई बातों के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।